इंस्पिरेशनल स्पीच से हमारे जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आता है। दोस्तों, जीवन में आगे बढ़ने के लिए हम सभी को हमेशा मोटिवेट रहना बहुत आवश्यक है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार से आग चलने रहने के लिए कोयले की जरूरत पड़ती है, वैसे ही जीवन में सफल और आगे बढ़ते रहने के लिए मोटिवेशन होना चाहिए। जब हम किसी दूसरे जैसा बनने की कोशिश करते हैं तो हम हमेशा दूसरे स्थान पर रहते हैं। इसलिए भीड़ का हिस्सा न बनकर अपनी पहचान बनाने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इंजन को कोई नहीं खींचता है, वह खुद अपनी ऊर्जा से चलता है। लेकिन डिब्बों को चलाने के लिए इंजन की जरूरत पड़ती है। मेहनत हमेशा परिणाम लेकर लाती है, लेकिन हमें विश्वास होना चाहिए कि हम किसी काम को कर सकते हैं, इसलिए उस रहस्य को जानने की कोशिश करनी चाहिए जो हमें सफलता का रास्ता दिखाए। किसी मकसद को हासिल करने के लिए मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कठिन परिस्थितियों में खुद पर नियंत्रण रखना, क्योंकि कोई भी मिसाइल सिर्फ मिसाइल नहीं होती है, बल्कि वह उस सोच से उपजती है जो किसी भी मुल्क पर मंडरा रहे खतरों को कम करने का दबाव बनाती है। इसलिए मिसाइल से प्रेरणा ले और खुद को डर से बाहर निकाले, तब आप कठिन परिस्थितियों में भी खुद पर नियंत्रण रख सकते हैं। नदी जब पहाड़ या हिम से निकलती है तो उसका कोई नक्शा पास नहीं होता कि सागर किधर है। नदी बिना नक्शे के सागर तक पहुंच जाती है, क्योंकि वह हमेशा आगे बढ़ती रहती है। इसलिए आपको भी सफलता पहुंचने के लिए नदी की तरह निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। अगर आप बिना रुके निरंतर बढ़ते रहते हैं तो सफलता आपको मिलनी ही है। जिंदगी में जीत और हार तो हम सबकी सोच बनाती है। जो मान लेता है वो हार जाता है, को ठान लेता है वो जीत जाता है। शिखर पर पहुंचने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है। ऊंचाई पर पहुंचने का रास्ता तेज या आसान नहीं होता और अच्छी बातें जल्दी नहीं सीखी जाती है। यानी तेज गति से कोई काम तुरंत नहीं होता, क्योंकि सफलता सही समय और सही दशा में मिलती है। वैसे भी हर चीज के लिए समय निश्चित है, इसलिए समय के साथ चलिए। आप जो काम कर रहे हैं उसमें खुश रहने की कोशिश करिए और किसी कारण से अगर उस काम में मन नहीं लगता तो शायद वह काम आपके लिए नहीं बना है। यदि रफ्तार से आगे बढ़ोगे तो वक्त से आगे निकल जाओगे।